Hello friends, welcome to my YouTube channel on Agri Guidance. तो आज जो है हम लोग चैप्टर चार करेंगे, चैप्टर चार करेंगे। चार का जितने भी एमसीक्यू बनेंगे सारे हम लोग करेंगे। चैप्टर चार का मतलब है कि वन पॉइंट फोर, ठीक है। चार का मतलब क्या है कि चैप्टर चार का मतलब है वन पॉइंट, जो आपका क्लास अलेवेंथ में दिया हुआ है, ठीक है, वन पॉइंट फोर, ठीक है। तो आज हम लोग यही वाला लेक्चर करेंगे वन पॉइंट फोर। और आप लोगों से एक हमारा रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए जिसकी ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा व्यू जा सके। क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि अगले इसका अगला जो लेक्चर अपलोड हुआ था वन पॉइंट तीन, तो उसमें बहुत कम व्यू गया है, पचपन साठ व्यू ही गया है। तो व्यू जब कम जाता है तो हम लोगों को आ, हमारा जो मोटिवेशन होता है कि लोगों लोग जो है वीडियो देख रहे हैं उनके लिए बनाया जाए, तो हम लोग उससे क्या होते हैं, थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाते हैं कि हमारा वीडियो पे जो है व्यू नहीं जा रहा है। तो आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है, हम लोग आपके लिए मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो उसके बदले में हम लोग आपसे कुछ नहीं लेते हैं। तो इसके बदले में हमको कुछ नहीं चाहिए, आपसे कोई रुपया पैसा नहीं चाहिए, सिर्फ आप इस वीडियो को क्या करें कि शेयर करें, जितने से जितना अधिक से अधिक दोस्तों के साथ हो सके शेयर करें। और वीडियो को आपसे एक ये भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखें, ठीक है, और अपनी जो है पूरी तैयारी करके आएँ, ठीक है, ताकि आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सही कर सके। और जब तक आप लोगों का तैयारी सही नहीं रहेगा तो आप लोग अच्छे से क्वेश्चन एग्जाम में नहीं कर कर पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए हम आ, आप लोगों को कहते हैं और आ, वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि जो अगला टॉपिक क्या होगा कि अगला चैप्टर कौन से पढ़ करके आना है, तो वो हम लोग लास्ट में बता देते हैं कि अगला जो है चैप्टर हमारा किस पे रहेगा, ठीक है। ऐसे तो कंटिन्यूस चल रहा है, पहले चैप्टर वन से स्टार्ट किए, वन टू थ्री फोर इस टाइप से करके चल रहा है, और थ्री और टू थ्री शायद जो हम लोगों ने एक ही में किया है, ठीक है। चैप्टर वन किया, फिर टू थ्री किया, आ, तो इस प्रकार से जो है हम लोग कौन सा चैप्टर आगे पढ़ कर के आना है वो जो है कि हम लोगों को बता देते हैं, ठीक है। तो आपसे एक ही गुजारिश है कि आप लोग जो है वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक देखिए और सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का प्रयास कीजिए, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जितना से जितना हो सके शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो अब चलते हैं अगला जो हमारा क्वेश्चन है, देखेंगे कि कौन कौन सा जो है हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं। और अभी तक आदि आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन भी दबा दें कि ताकि जब भी हम आप ये वीडियो अपलोड करें तो आप लोगों को पता चल जाए, ठीक है, कि कब वीडियो अपलोड हुआ। और यदि आप लोग जो जो भी हैं, कौन सा कौन सा कौन कौन सा कितने आदमी आप लोग सी का तैयारी कर रहे हैं तो उसका भी आप आ, हम लोग कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं कि कौन-कौन जो है सी का तैयारी कर रहे हैं। जब कुछ लोग रहेंगे तो हम लोग सी यू टी एक स्पेशल एम सी क्यू लेकर के आएंगे जो आप आ, जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जाने आ, जा सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार का हम लोग एम सी क्यू मतलब जो V V I very very important question रहेगा उसको हम क्या करेंगे, लेकर के आएंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। तो आ, पहला क्वेश्चन है हमारा 1.4 से कि दियारा क्षेत्र में कौन सी फसल उगाई जाती है, ठीक है। आप लोग बताइए। सबसे पहले हम आप लोगों को समझा देते हैं कि दियारा क्षेत्र एक्चुअली होता क्या है, ठीक है। एक होता है दियारा क्षेत्र और एक होता है टाल क्षेत्र, ठीक है। तो दियारा क्षेत्र किसको कहते हैं? जो नदी के दोनों साइड वाला अगल बगल वाला क्षेत्र होता है, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, दियारा क्षेत्र कहते हैं। और दियारा क्षेत्र में क्या होती है कि जब बाढ़ आती है तो बाढ़ जो है अपने साथ बहुत सारी मिट्टियों को बहा करके ले आती है और वो जो मिट्टी लाई जाती है उसको हम लोग बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। और वो क्या होता है कि बहुत ही आ, मतलब कि पैदावार देने वाली होती है, ठीक है, बहुत ही फर्टाइल सॉइल होती है। मतलब उसमें यदि आप किसी प्रकार का भी फसल लगाएंगे तो बहुत जल्दी क्या होगा कि अच्छे से उगेगा और आपको नाइट्रोजन वगैरह डीएपी हो गया, आपको फर्टिलाइज़र यानी कि उर्वरक डालने की आवश्यकता जो है कम पड़ेगी, ठीक है। तो ये बहुत ही फर्टाइल लैंड होता है, ठीक है, दियारा क्षेत्र। और एक होता है आपका टाल क्षेत्र। टाल क्षेत्र क्या होता है, उसका जो आकार होता है कटोरी नुमा होता है, ठीक है। और जब क्या होती है कि जब बरसात के समय आती है तो पानी से भर जाता है। वो कटोरी नुमा रहेगा आकार तो पानी तो पड़ेगा तो उसमें भर जाएगा, लेकिन निकलने का कोई उपाय नहीं रहेगा, ठीक है। तो उसमें क्या करते हैं हम लोग सिर्फ और सिर्फ टाल क्षेत्र में सिर्फ और सिर्फ रबी फसल ही ले पाते हैं, हम लोग खरीफ फसल नहीं ले पाते हैं, क्योंकि पूरा जो पूरा का पूरा जो लैंड है वो क्या रहता है, जलमग्न रहता है, जल से पूरा पानी से भरा हुआ रहता है, ठीक है। तो वहाँ पे हम लोग एक ही क्रॉप ले पाते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं मोनोक्रॉपिंग बोलते हैं, ठीक है, या मोनोकल्चर बोलते हैं, ठीक है। और तो चलिए, और ये मोनोकल्चर बर्ड और एक जो है मोनोक्रोपिंग, वो दोनों अलग अलग वर्ड है, ठीक है। मोनो मतलब होता है एक ही, लेकिन कल्चर और क्रॉपिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो जब हम आगे बताएंगे तो आप लोगों को बता देंगे, या किसी आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि मोनोक्रोपिंग और मोनोकल्चर में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, इसका आंसर हम कल देंगे, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि जो है कि दियारा क्षेत्र में कौन सी फसल उगाई जाती है, तो इसका आंसर क्या होगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि इसका जो है आंसर क्या होगा। ए मक्का, बी गेहूं, सी परवल और डी सभी। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, यदि आप लोगों ने सही से स्टडी किया होगा तो इसका उत्तर कौन सा सही है, तो इसका उत्तर जो है आपका डी सही है, ठीक है। इसका उत्तर क्या होगा, सभी होगा, ठीक है।
इसका उत्तर क्या होगा? सभी होगा। चलिए चलते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न है, कृषि जलवायु क्षेत्र तीन की मुख्य फसल प्रणाली क्या है? अब यहीं से क्वेश्चन आएगा, यदि आप लोग नहीं पढ़े रहेंगे तो कुछ स्टूडेंट बताएंगे कि क्वेश्चन जो है आउट ऑफ सिलेबस था। क्वेश्चन क्या होता है कि आउट ऑफ सिलेबस नहीं रहता, आप लोग सही से स्टडी नहीं करते हैं, जिस वजह से आप लोगों को लगता है कि क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस नहीं रहता है, ठीक है। तो कृषि जलवायु क्षेत्र तीन की मुख्य फसल प्रणाली क्या आप लोग बताइए। ए नंबर है धान, बी नंबर है मक्का, सी नंबर है दलहनी फसल और डी नंबर क्या है गन्ना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताएं। ए नंबर होगा या फिर बी नंबर सही होगा या फिर सी नंबर सही होगा या फिर डी नंबर सही होगा। तो जैसा कि आप लोगों ने पढ़ा होगा सही से, स्टडी आप लोगों ने सही से किया होगा, तो आप लोगों को पता है कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा ए, धान, ठीक है। कृषि जलवायु क्षेत्र तीन, तीन की मुख्य विशेषता क्या है, तीन की मुख्य फसल प्रणाली क्या है, तो हमारा है धान। चलिए अब लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा क्या कह रहा, दियारा क्षेत्र की मृदा की संरचना कैसी होती है, ठीक है। जो दियारा, दियारा भी का भी हम हम लोग आप लोगों को हम लोगों ने क्या किया, आ, हमने अभी मतलब समझा है कि दियारा का मतलब क्या होता है। आप लोग बताइए कि दियारा क्षेत्र की जो मृदा होती है उसकी संरचना कैसी होती है। हल्का मट्टी होता है, मतलब कि हल्का से लेकर के मीडियम भारी होता है, या फिर आ, दोनों होता है, या फिर भारी होता है। तो इसकी संरचना कैसी होती है आप लोग बताइए। इसका आंसर जो है कौन सा सही होगा, ए सही होगा, बी सही होगा, सी सही होगा या फिर डी सही होगा। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो दियारा क्षेत्र की जो मृदा की संरचना होती है हल्की से लेकर के मध्यम तक होती है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आपका दोनों, ठीक है। इसका सही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, दोनों, हल्की से लेकर के मध्यम तक होती है, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर कि क्वेश्चन नंबर चार हमारा क्या कह रहा है, ठीक है। बिहार के जलवायु क्षेत्र में दियारा एवं टाल भूमि बड़े पैमाने पर कौन सी जोन में है, ठीक है। दियारा क्षेत्र बड़े पैमाने पर कौन सा जोन में है, जोन ए में है, बी में है, सी में है या जोन थर्ड ए में है, ठीक है। आप लोग बताइए कौन सा सही होगा। ए सही होगा, बी सही होगा, सी सही होगा या डी सही होगा, ठीक है। तो आप लोग आप लोगों ने पढ़ा होगा सही से। तो जोन थर्ड ए में जो आता है, यदि zone A third A A का ऑप्शन नहीं रहे, ठीक है, सिर्फ जोन वन टू थ्री रहे तो आप लोग किसमें मारेंगे, जोन थ्री में मारेंगे, ठीक है। लेकिन जोन थर्ड ए की जब ऑप्शन आपके पास आए तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा डी होगा, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या होगा, डी होगा। जोन थर्ड ए में जो है बहुत बड़े पैमाने पर, सबसे बड़े पैमाने पर क्या है, दियारा और टाल भूमि है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। क्वेश्चन नंबर हमारा पाँच क्या कह रहा है कि बिहार के किस जलवायु स छूट गया है, यहाँ पर क्या होगा, स होगा, ठीक है। बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में जूट की खेती की जाती है? तो आप लोग बताइए कि जूट की खेती किस जलवायु क्षेत्र में की जाती है। इसके लिए सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि जूट किस जलवायु क्षेत्र में की जाती है। तो उस जलवायु क्षेत्र में की जाती है जहाँ पर वर्षा बहुत अधिक होता है, वहीं पे जूट की खेती की जाती है, ठीक है। तो बताइए जोन ए होगा सही, जोन बी टू होगा सही, जोन थर्ड होगा सही या जोन थर्ड ए सही होगा। तो आप लोग आपने कॉपी में यदि एक दो तीन करके नंबरिंग किया होगा तो आप लोग उसको नंबरिंग कर लें। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी सही होगा। तो इसका जो राइट उत्तर होगा कौन सा होगा, वो जोन टू होगा, ठीक है। हम लोग जूट का खेती किस जोन में किया जाता है? तो जोन टू में किया जाता है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। क्वेश्चन नंबर हमारा छः क्या कह रहा है, बिहार के किस ज़िले में, यहाँ पर अभी साथ छूट गया है, ठीक है, बिहार के किस ज़िले में जूट की मुख्य रूप से खेती की जाती है? वो था जोन था, ठीक है। यदि आपको जोन पता होगा कि कौन सा जोन में क्या आता है तो आपको अच्छे से पता होगा कि किस ज़िले में जो है जूट की खेती की जाती है, ठीक है। तो आप लोग बताइए कि कौन सा ज़िले में है जो जूट की खेती की जाती है। ए नंबर है आपका पूर्णिया, बी नंबर है आपका मुजफ्फरपुर, सी नंबर है आपका किशनगंज और डी नंबर है आपका दरभंगा, ठीक है। तो आप लोग बताइए कौन सा सही होगा, ए सही होगा या फिर बी सही होगा या फिर सी सही होगा या फिर डी सही होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर क्या होगा आप लोग जानते होंगे, इसका सही आंसर जो होगा पूर्णिया होगा। क्या होगा? पूर्णिया। पूर्णिया ज़िले में जो है क्या क्या होती है, पूर्णिया जिला जो है किसमें आता है, जोन टू में आता है और जोन टू में अधिक वर्षा भी होता है, ठीक है। तो जूट की खेती कहाँ की जाती है, पूर्णिया में की जाती है, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात हमारा क्या कह रहा है। बिहार के किस जिले में मिट्टी, किस जिले की मिट्टी अम्लीय है, ठीक है। तो यदि आप लोगों को पता होगा कि आ, मिट्टी कहाँ अम्लीय होता है, जहाँ बहुत ज़्यादा वर्षा होता है वहीं की मिट्टी क्या होती है, ज़्यादा अम्लीय होती है। और जहाँ बहुत कम वर्षा होता है तो वहाँ की मिट्टी कैसी होती है, क्षारीय होती है या क्षारीय होती है, ठीक है। सैलाइन या जिसको हम लोग सैलाइन या अल्कलाइन बोलते हैं। राजस्थान, राजस्थान की मिट्टी कैसी होगी, वहाँ का मिट्टी क्षारीय होगी। लेकिन आपको बता दें कि आ, बोला जाए कि बताइए मेघालय की मिट्टी कैसी होगी, ठीक है, मौसिनराम की कैसी होगी, तो वहाँ की मिट्टी हमेशा कैसी रहेगी, अम्लीय रहेगी, ठीक है। पहाड़ी इलाकों में बहुत ज़्यादा वर्षा होता है, जिसके कारण वहाँ की मिट्टी कैसी होती है, अम्लीय होती है।
और अम्लीय मिट्टी किसके लिए सही है? तो चाय की खेती के लिए अम्लीय मिट्टी क्या है, बहुत ही आ, आ, सही है, ठीक है। उसके लिए साढ़े चार से साढ़े पाँच पीएच होता है, साढ़े चार से लेकर के चार पॉइंट फाइव से लेकर के फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है, फाइव पॉइंट फाइव। और एग्जैक्टली पूछा जाए कि चाय की खेती के लिए कितना जो है पीएच की आवश्यकता होती है, तो फोर पॉइंट एट, कितना होता है, फोर पॉइंट एट, ठीक है। तो आप लोग इसका आंसर कीजिए कि क्या होता है, किस जिले की मिट्टी जो है अम्लीय होगा। ए नंबर है आपका मधेपुरा, ठीक है, ए नंबर है आपका मधेपुरा, बी नंबर है भागलपुर, सी नंबर है किशनगंज और डी नंबर है पूर्णिया। तो आप लोग बताइए कि बिहार के किस जिले की मिट्टी जो है अम्लीय है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्णिया। पूर्णिया जिले की जो मिट्टी है कैसी है, अम्लीय है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर अब आठ पे। क्वेश्चन नंबर हमारा आठ क्या कह रहा है कि कृषि जलवायु क्षेत्र एक, कृषि जलवायु क्षेत्र वन यानी कि जोन फर्स्ट, जोन वन में कुल कितना जिला आता है। तो आप लोग बताइए कुल कितना जिला आता है, सत्रह जिला आता है कि आठ जिला आता है कि तेरह जिला आता है कि बारह जिला आता है, ठीक है। और इसका ऑप्शन क्या होगा सही, ए होगा सही, बी होगा सही, सी होगा सही या फिर डी होगा सही। जैसा आप लोग जानते हैं कि सत्रह जिला इसमें आता है। जोन वन में कुल कितने ज़िले आते हैं, तो कुल सत्रह ज़िले आते हैं, ठीक है। और जोन आपका ए में क्या आ, कुल कितने आते हैं, सत्रह ज़िले आते हैं। नहीं नहीं आ, जोन आ, वन में जो कुल कितने आते हैं, जोन वन में जो है कुल तेरह ज़िले आते हैं। जोन वन में कुल कितने ज़िले आते हैं, तो जोन वन में कुल तेरह ज़िले आते हैं, ठीक है। और जोन थर्ड में कुल मिलाकर के कितने आते हैं, जोन थर्ड में कुल मिलाकर के आपका सत्रह जिला आता है, ठीक है। जिसमें से जोन थर्ड ए में, zone third, zone third A में आपका कितना जिला आता है, तो जोन थर्ड ए में कुल छः जिला आता है। और zone third B, zone third B में कितना आता है, कुल ग्यारह जिला आता है। तो ग्यारह छः सत्रह जिला आता है। सत्रह जिला कौन से किसमें आता है, तो जोन थर्ड ए में आता है आपका सत्रह जिला, ठीक है। और जोन वन में कितना आता है, तो जोन जोन थर्ड में आता है कितना, सत्रह जिला। जोन फर्स्ट में जोन वन में कितना आता है, तेरह जिला। और जोन बी में कौन सा आता है, तो जोन टू में जो है आपका कुल मिलाकर के आठ जिला आता है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे। क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि भागलपुर बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में आता है, तो आपको बताना है, ये जानना आप लोगों के बिहार के यदि बीसीसी की तैयारी कर कर रहे हैं तो आपके लिए ये जानना थोड़ा सा ज़रूरी भी हो जाता है कि भागलपुर जो है बिहार के आ, कौन सा क्षेत्र जलवायु क्षेत्र में आता है, ठीक है। ओहो, जोन ए में आता है, जोन जोन वन में आता है, जोन टू में आता है, फिर जोन थ्री में आता है, जोन थर्ड ए में आता है। तो आपको बताना है कि भागलपुर जिला जो है किस जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ए में है जोन ए, बी में जोन टू, सी में जोन थ्री या zone D A, zone four, zone third A. तो आप लोगों को बताना है कि कौन सा सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा, इसका राइट आंसर डी होगा। तो ये जो भागलपुर जो जिला आता है, ठीक है, भागलपुर हो गया, लखीसराय हो गया, ये सब किसमें आता है, जोन थर्ड ए में आता है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे। ये क्वेश्चन नंबर दस हमारा क्या कह रहा है, बिहार के कुल, बिहार राज्य को कुल कितने जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है। तो आपको बताना है कि बिहार जलवायु, बिहार राज्य को कुल कितने जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका है A one, B two, C three, D four. तो आपका जो है कौन सा जलवायु क्षेत्र में, आ, कितने जलवायु क्षेत्र में बांटा गया, बांटा गया, तो आपको पता हुआ कि उसे कुल तीन जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है। कितने जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है, तो कुल बिहार को कुल तीन जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है। एक है, एक है, उसके बाद दो है, उसके बाद क्या है आपका थर्ड ए है, और तीन को दो जलवायु भाग में बांटा गया, थर्ड ए और थर्ड बी में बांटा गया, जिसमें भागलपुर किसमें आता है, भागलपुर थर्ड ए में आता है। चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर हमारा ग्यारह क्या कह रहा है कि बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है। या तो आपको कम से कम पता होना चाहिए कि बिहार राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है। ए पैंतीस मिलियन लाख हेक्टेयर, बी चौरानवे मिलियन लाख हेक्टेयर, उसके बाद जो है सी अस्सी मिलियन लाख हेक्ट, मिलियन लाख हेक्टेयर और डी अट्ठासी मिलियन लाख हेक्टेयर। तो इसका सही आंसर कौन होगा, इसका सही आंसर होगा चौरानवे पॉइंट दो मिलियन लाख हेक्टेयर जो है बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र है। उसके बाद है कि आईसीआर ने, आईसीआर ने पंद्रह जलवायु का, आप लोग जानते हैं कि तो टोटल जलवायु क्षेत्र कितना है हमारा, पूरा देश का हमारा जो जलवायु क्षेत्र है कितना है, पंद्रह जलवायु क्षेत्र है। तो उन जलवायु क्षेत्र को पुनः उप, यहाँ पे यूपी यूपी लिखा गया है गलती से, ठीक है, यहाँ पे यूपी नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, उप होगा, यहाँ पर क्या होगा, उप। कितने उप क्षेत्र में विभाजित किया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताएँ। ए एक सौ सत्ताईस, बी एक सौ इकतीस, सी बहत्तर और डी चार सौ छत्तीस। तो टोटल जो है कितने उप क्षेत्र में विभाजित किया गया है इसको, तो टोटल जो है बहत्तर उप क्षेत्र में विभाजित किया गया, ठीक है। और पूरे देश में कितने जलवायु क्षेत्र को क्षेत्र है, अब पूरे देश में चार सौ छत्तीस जिला में इसको क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है पूरा देश के जलवायु क्षेत्र को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे।
क्वेश्चन नंबर तेरह सॉरी तेरह तेरह नंबर क्वेश्चन जो है सेम है, रिपीट हो गया, ठीक है। तो इस स्लाइड को हम लोग ऐसे ही हटा देते हैं। उसके बाद है चौदह नंबर क्वेश्चन। चौदह नंबर क्वेश्चन करा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने भारत के पारिस्थितिक क्षेत्र, वो था हमारा कितना, कौन सा क्षेत्र, जलवायु क्षेत्र। जलवायु क्षेत्र को टोटल कितने भाग में बांटा है, टोटल पंद्रह भाग में बांटा गया है। अब ये पारिस्थितिक क्षेत्र, टोटल पारिस्थितिक क्षेत्र, इकोलॉजिकल जोन जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो इकोलॉजिकल जोन कितने इकोलॉजिकल जोन में बांटा गया है वो आप लोग को बताना है। ऑप्शन नंबर ए है बीस, ऑप्शन नंबर बी है साठ, ऑप्शन नंबर सी है बहत्तर और ऑप्शन नंबर डी है आपका एक सौ इकतीस। तो आप लोग बताएँ कि इसमें कौन सा ऑप्शन जो है सही होगा। तो इसका सही उत्तर होगा बीस। टोटल पूरे देश को कितने पारिस्थितिक क्षेत्र में बांटा गया है, तो टोटल बीस पारिस्थितिक क्षेत्र में बांटा गया है, ठीक है। उसके बाद आ, चलते हैं हम लोग आगे चलते हैं, देखते हैं। उसके बाद हम लोग चलते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे। पंद्रह नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि योजना योजना आयोग ने, ठीक है, कृषि जलवायु क्षेत्र को कुल कितने भागों में विभाजित किया, ठीक है। योजना आयोग यानी कि प्लानिंग कमीशन, ठीक है। तो प्लानिंग कमीशन आपको बताना है कि योजना आयोग ने जो है कृषि जलवायु क्षेत्र को कुल कितने भागों में विभाजित किया है, ठीक है। तो ए नंबर है आपका एक सौ इकतीस, बी नंबर है पंद्रह, सी नंबर है आपका बीस और डी नंबर है बहत्तर। तो आप बताइए कि इसका ऑप्शन जो है कौन सही होगा, ठीक है। ए सही होगा, बी सही होगा, सी सही होगा या फिर डी सही होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, पंद्रह, ठीक है। योजना आयोग प्लानिंग कमीशन के अनुसार कौन सा है, तो पंद्रह है। लेकिन आपके पूछा जाए कि आईसीआर के अकॉर्डिंग, आई सी ए आर आईसीआर के अकॉर्डिंग पूछा जाए तो आईसीआर ने पूरे कृषि जलवायु क्षेत्र को कितना भागों में बांटा है, तो एक सौ इकतीस। आईसीआर के अनुसार कितना हो जाएगा, एक सौ इकतीस। लेकिन आपसे पूछना जाए प्लानिंग कमीशन के लिए, ठीक है, प्लानिंग कमीशन ने कितने भागों में बांटा है, ठीक है, योजना आयोग ने कितने भागों में बांटा है, तो योजना आयोग इसको कितने भागों में बांटा है, टोटल पंद्रह भाग में विभाजित किया है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सोलह पे। क्वेश्चन नंबर सोलह का आ रहा है कि हमारे देश में सिंचाई की सुविधा कुल कितने प्रतिशत क्षेत्र में है, ठीक है। यानी कि हमारे देश के जितने भी आ, एरिया में कृषि क्षेत्र कृषि किए जा रहे हैं उसमें से सिंचाई की सुविधा कुल कितने क्षेत्र को है, ठीक है। आपका ए नंबर ऑप्शन है तैंतीस परसेंट, ए नंबर ऑप्शन है आपका तैंतीस परसेंट, बी नंबर है आपका इक्कीस पॉइंट सड़सठ परसेंट, सी नंबर आपका दस पॉइंट इकतालीस परसेंट और डी नंबर है आपका सत्तर परसेंट। तो आप लोग बताएँ कि इसका आंसर जो है कौन सा सही होगा।
ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। ठीक है, टोटल सिंचाई की सुविधा हमारे देश में कितने प्रतिशत क्षेत्र में है? तो तैंतीस प्रतिशत क्षेत्र में है। उसके बाद कुछ और भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो आपको यहाँ पर बता दे रहे हैं। ठीक है, कि वन की प्रतिशत हमारे एक कोई भी देश है उसमें वन की प्रतिशत कितना होना चाहिए? तो वन का प्रतिशत भी कितना होना चाहिए? तैंतीस परसेंट होना चाहिए। हमारे देश में वन कितना प्रतिशत है? तो टोटल जो है इक्कीस पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत ही वन है। उसके बाद हमारे देश में जो है सबसे ज़्यादा वन कौन किस राज्य में पाया जाता है? तो मध्य प्रदेश। ठीक है, एमपी में सबसे ज़्यादा क्या होता है? वन पाया जाता है। ठीक है, फॉरेस्ट एरिया जो है सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में। ठीक है, कहाँ है? मध्य प्रदेश में, एमपी में है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे कि क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारा क्या कह रहा है, हमारे देश में कुल कितना मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल में कृषि की जा रही है। ठीक है, तो आप लोगों को बताना है कि हमारे देश में कुल कितना मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल में कृषि की जा रही है। एक नंबर क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर ए आपका एक सौ सत्तासी, बी नंबर में एक सौ तैंतालीस, सी नंबर में अड़सठ और डी नंबर में क्या छियानवे पॉइंट पाँच मिलियन हेक्टेयर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा आप लोग बताइए। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। तो इसका सही उत्तर जो होगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो सही उत्तर होगा वो कौन सा होगा? बी नंबर, एक सौ तैंतालीस मिलियन हेक्टेयर में हमारे देश में क्या की जा रही है? कृषि की जा रही है। ठीक है, उसके बाद है क्वेश्चन नंबर अठारह, हमारे देश का कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है? तो आप लोगों को पता होगा हमारे देश की कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है, आप लोग बताइए। एक ए नंबर है तीन सौ उनतीस, बी नंबर है दो सौ उनतीस, सी नंबर में एक सौ छिहत्तर और डी नंबर में एक सौ आपका ऑप्शन है एक सौ बयालीस मिलियन हेक्टेयर। एम एच मतलब मिलियन और एच मतलब हेक्टेयर। ठीक है, एम मतलब मिलियन और एच मतलब हेक्टेयर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन हो जाएगा आप लोग? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा? सही आंसर होगा। चलिए उसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमारा क्या कह रहा है कि कृषि जलवायु क्षेत्रीय योजना का शुभारंभ किस पंचवर्षीय योजना के तहत हुआ? पहला नंबर क्वेश्चन है, आप ऑप्शन है पांचवा, पांचवी पंचवर्षीय योजना, उसके बाद छठी पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना या आठवीं पंचवर्षीय योजना। तो इसका सही उत्तर कौन सा होगा आप लोग बताइए। ए होगा सही, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। तो इसका सही जो आंसर होगा कौन सा हो जाएगा? सातवीं पंचवर्षीय योजना। ठीक है, कृषि बल जलवायु क्षेत्रीय योजना का जो है शुभारंभ कब हुआ? तो वो सातवीं पंचवर्षीय योजना के शुभारंभ में जो है वो क्या हो गया, कृषि जलवायु क्षेत्रीय योजना का शुभारंभ किया गया। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पे। क्वेश्चन नंबर हमारा बीस क्या कह रहा है, कृषि जलवायु क्षेत्रीय योजना का शुभारंभ कब हुआ, यानी कि किस वर्ष हुआ। ठीक है, तो आपको आप लोग बताइए, उन्नीस सौ एक में हुआ, उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ, उन्नीस सौ अस्सी में हुआ या फिर उन्नीस सौ में हुआ। इसका जो है शुभारंभ कब हुआ? तो इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। कृषि जलवायु क्षेत्रीय योजना का शुभारंभ कब हुआ? तो उन्नीस सौ अठासी में हुआ। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस हो गया। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर हमारा इक्कीस क्या कह रहा है? सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में आता है? ठीक है, सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र जो है बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में आता है, तो आपको बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए है आपका zone one, option number B है आपका zone two, option number C है जोन थ्री और डी है जोन थर्ड ए और zone third B. D number है आपका ऑप्शन जोन थर्ड बी। ठीक है, तो आप लोग बताइए कौन सा इसका सही आंसर होगा। जोन पहला, जोन फर्स्ट होगा, जोन सेकंड होगा, जोन थर्ड ए होगा या फिर जोन थर्ड बी होगा, कौन सा इसमें सही होगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा कि सबसे अधिक सिंचित सिंचाई की सुविधा जो है सिंचित क्षेत्र कहाँ है, तो जोन थर्ड बी में है। जोन थर्ड बी में जो है कि सिंचाई की सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र है तो थर्ड बी में। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग इक्कीस पे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस हमारा क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस में कि बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में फसल तीव्रता सबसे अधिक है? तो आप लोग बताइए कौन सा सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए है zone third A, option number B है आपका जोन सेकेंड, उसके बाद जोन थर्ड ए और जोन थर्ड बी। इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। जोन वन होगा या जोन टू होगा, जोन थ्री ए होगा या जोन थ्री बी होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा? इसका सही आंसर जो होगा जोन टू होगा। जोन टू में सबसे अधिक फसल तीव्रता जो है सबसे अधिक किसमें, तो जोन टू में सबसे ज़्यादा फसल तीव्रता है। ठीक है, उसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेईस में। क्वेश्चन नंबर तेईस हमारा क्या है कि बिहार में औसत वर्षा दर, ठीक है, औसत वर्षा दर क्या होगा, औसत वर्षा दर कितना, ठीक है, एवरेज रेनफॉल कितना होता है, ठीक है, ये बताना है आपको। एवरेज रेनफॉल कितना होता है बिहार में। ऑप्शन नंबर ए है आपका दस सौ संतानवे, बी है आपका ग्यारह सौ बिरानवे और सी है आपका बारह सौ सोलह और डी है आपका तेरह सौ बेरासी। तो आप लोग बताइए इसमें कौन सा सही होगा। ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा या सी सही होगा या फिर डी सही होगा। तो पहले आप लोग तब तक टिक अपने कॉपी में टिक कीजिए, तब हम लोग यहाँ पे कुछ बताते हैं कि जो बिहार का जोन थर्ड बी है, ठीक है, बिहार का थर्ड बी, बिहार का थर्ड बी, उसमें औसत वर्षा दर कितना होता है? तो दस सौ कितना होता है उसमें? दस सौ संतानवे, ठीक है। उसमें औसत वर्षा दर कितना होता है? दस सौ संतानवे होता है। उसके बाद हमारा देश की बात किया जाए, ठीक है, यानी कि इंडिया में, ठीक है, इंडिया में, इंडिया का औसत वर्षा दर कितना है? तो ग्यारह सौ बानवे है, ठीक है। उसके बाद है हमारा तेरह सौ सोलह, बारह सौ सोलह जो है जोन जो बारह सौ सोलह है वो हमारा है, ये जोन कितना का हो गया? ये जोन थर्ड बी का हो गया और ये जोन थर्ड ए का है, ठीक है। Zone third A, zone third A में कितना वर्षा होता है? तो हमारा होता है बारह सौ सोलह। उसके बाद जोन टू, जोन टू की बात की जाए तो उसमें सबसे अधिक वर्षा होती है तेरह सौ बिरासी एम एम, ठीक है। तो बिहार में औसत सॉरी सॉरी इसका जो आ, आ, सही आ, इसका जो बता रहे थे वो बारह सौ सही बारह सौ इसका जो है औसत वर्षा दर जो है बिहार में कितना है? तो वो जो है आपका बारह सौ सोलह है, ठीक है। उसके बाद बात करें तो ये कितना है? ग्यारह सौ संतानवे किसका है? तो जोन थर्ड बी का है, ठीक है। और उसके बाद तेरह सौ बिरासी जो आज हम बात करते हैं तो तेरह सौ बिरासी किसका है? तो तेरह तेरह सौ बिरासी जो है वो जोन टू की है। कितना है? जोन टू की जो है वो तेरह सौ बिरासी है, ठीक है। उसके बाद ये हो गया आपका एवरेज रेनफॉल, ठीक है। बिहार का एवरेज, बिहार का एवरेज रेनफॉल की बात करें तो आपको कितना हो गया? बारह सौ सोलह, ठीक है। उसके बाद जोन वन की बात करें तो जोन वन में कितना वर्षा होता है? तो बारह सौ पैंतीस, ठीक है। जोन वन में कितना वर्षा होता है? तो बारह सौ बारह सौ पैंतीस। उसके बाद हम लोग करें जोन थर्ड ए की बात करें, ठीक है। जोन थर्ड बी की हम लोगों ने बात कर लिया, जोन थर्ड बी की बात करें तो वहाँ कितना वर्षा होता है? ग्यारह सौ, ये कितना जोन थर्ड ए का, तो जोन थर्ड ए में कितना वर्षा होता है? जोन थर्ड ए की बात करें तो जोन थर्ड ए में कितना वर्षा होता है? तो ग्यारह सौ पचास, कितना होता है? ग्यारह सौ पचास एम एम। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस पे। सबसे अधिक वर्षा बिहार बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में होती है? तो आप लोग को यहाँ बताना है कि ये सबसे अधिक वर्षा जो है बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में होती है। तो जोन वन है, जोन टू है, जोन थर्ड है और जोन थर्ड ए है। तो आप लोग को अभी बताया थे कि सबसे ज़्यादा वर्षा कितना होता है? तेरह सौ बिरासी एम एम होता है, जो किसमें होता है? थर्ड जोन टू में होता है, ठीक है। जोन टू में कितना होता है? तेरह सौ बिरासी एम एम, ठीक है। तो चलिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा बी। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, सबसे अधिक भौगोलिक क्षेत्र किस जोन की है? तो आप लोग को बताना है कि सबसे अधिक जो भौगोलिक क्षेत्र है वो किस जोन की है। जोन एन वो एक की है, जोन दो की है, जोन थ्री की है और जोन थर्ड ए की है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। तो आप लोग बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर जो होगा आपका क्या होगा? सबसे अधिक भौगोलिक क्षेत्र जो है किसका है? तो जोन फर्स्ट की है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए इसका सही उत्तर होगा। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का है जोन थर्ड बी के मिट्टी की संरचना कैसी है? वो आ, पहला अगला आ, बहुत थोड़ा सा पहले हम लोग ने देखे थे कि जोन आ, की जो है किस क्षेत्र की भूमि जो है हल्की होती है। जो दियारा क्षेत्र होता है उसको कैसी होती है? हल्की मध्यम होती है, ठीक है। तो हल्की से लेकर के मध्यम तक किस क्षेत्र किसका होता है? तो हमारा दियारा क्षेत्र जो होता है उसका होता है, ठीक है। दियारा क्षेत्र जो होता है उसका क्या होता है? हल्की से लेकर के मध्यम होता है। और जोन थर्ड बी की जो होगी वो कौन सा उत्तर हो जाएगा सही आपका? उसका सही उत्तर होगा आपका सी, ठीक है। तो जोन थर्ड बी की जो मिट्टी की संरचना होती है कैसी होती है? भारी होती है, ठीक है। तो चलिए उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे। खरीफ मौसम में मोटे अनाज एवं अरंडी की खेती किस जिले में की जाती है? तो आप लोग पढ़े होंगे तो आप लोग को पता होगा कि कौन सा जिले में की जाती है। तो आप लोग बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? ए होगा या फिर बी होगा या फिर सी होगा या फिर डी होगा। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर जो होगा आपका ए होगा। इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। कैमूर जिला में जो है अनाज एवं मोटे अनाज की खेती किस जिले में की जाती है? तो कैमूर में की जाती है, ठीक है, कैमूर में की जाती है। और कैमूर में अरंडी की खेती भी जो की जाती है, ठीक है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस हमारा क्या कह रहा है कि कटोरी नुमा संरचना किस क्षेत्र की होती है, ठीक है। तो हम लोगों ने आपको आ, बताया था कि टाल क्षेत्र कैसा होता है, दियारा क्षेत्र कैसा होता है, और मैदानी क्षेत्र के बारे में नहीं बताया था। मैदानी क्षेत्र जो सिंपल होता है, सीधा प्लेन होता है, ठीक है, वो उबड़ खाबड़ ज़्यादा नहीं होता, ठीक है, ज़्यादा ऊंचा नीचा नहीं होता वहाँ का ज़मीन, तो उसको हम लोग बोलते हैं मैदानी क्षेत्र। तो अब लोग बताइए कि इसका आंसर सही कौन सा सही होगा? कटोरी नुमा संरचना कौन सी क्षेत्र की होती है? टाल क्षेत्र की होती है या फिर दियारा क्षेत्र की होती है, या टाल दियारा दोनों की कटोरी नुमा संरचना होती है, या फिर मैदानी संरचना। तो अभी तो बताएँ कि कटोरी नुमा कैसा होता है, गड्ढा होगा, तो गड्ढा तो मैदानी क्षेत्र हो नहीं सकता है। और तो इसका सही आंसर जो होगा क्या होगा? टाल क्षेत्र, ठीक है। टाल क्षेत्र की जो आकृति होती है, संरचना होती है, वो कैसी होती है? कटोरी नुमा होती है। तो आज तक के लिए इतना ही, और वीडियो को अंत तक लिए देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स।
टू ऑल, ठीक है। और वीडियो सो वीडियो को जितना से जितना हो सके आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फैलाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यू जाए। और यदि व्यू नहीं जाता है तो हम लोग को क्या होता है, मोटिवेशन थोड़ा कम हो जाता है कि हम लोग को वीडियो बनाना है। इसीलिए किसी किसी दिन हम क्या करते हैं, थोड़ा सा गैप ले लेते हैं कि व्यू नहीं जा रहा तो एक दो दिन छोड़ देते हैं, या फिर हम लोग को किसी और टॉपिक पे शिफ्ट कर जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो है यदि आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। क्योंकि हम लोगों को भी बहुत पढ़ना होता है, हम लोगों को भी एग्ज़ाम है तो हम लोगों की भी पढ़ना है, लेकिन आप लोगों के आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए हम लोगों ने क्या किया कि चलो कुछ बस बच्चे इस बार जो है पास कर जाएंगे, जो थोड़ा सा कमज़ोर होंगे वो भी पास कर जाएंगे, क्योंकि इस बार थोड़ा सा सीट बढ़ गया है। यदि आप इस प्रकार के वीडियो को डेली देखते हैं और अच्छे से देखते हैं, या फिर आपको कभी-कभी टाइम मिलता है तो आप इस प्रकार के वीडियो को एयरफोन लगा करके भी क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं। तो इन बातों को ध्यान दीजिए, ठीक है, कि जितना से जितना हो ज़्यादा व्यू जाए उतना से ज़्यादा हमारे लिए अच्छा होगा। और आप वीडियो को पूरा पूरा देखिए, ठीक है। यदि आपको लगता है कि वीडियो बहुत स्लो है तो आप डेढ़ गुना या दो गुना में भी करके आप लोग क्या कर सकते हैं, वीडियो को देख सकते हैं। और आप लोग बुक में भी यदि आप नोट करना चाहते हैं तो इस प्रकार के ऑब्जेक्टिव को नोट करें, लेकिन आपका सबसे बेसिक चीज़ है कि आप बुक को पढ़ करके आइए, ठीक है। आप इस प्रकार के ऑब्जेक्टिव पे पूरे तरह के पूरी तरीके से निर्भर नहीं रहिए। आप लोग बुक अच्छे तरीके से पढ़िए, उसके बाद आप लोग यहाँ पे एमसीक्यू दीजिए आप, और आप लोग देखिए कि अट्ठाईस क्वेश्चन में टोटल कितना क्वेश्चन आप लोग सही कर पाए हैं, ठीक है। तो आज तक के लिए इतना ही, और फिर मिलेंगे हम लोग अगला जो हमारा जो टॉपिक होगा वो क्या इतना होगा, क्वेश्चन चौथा चैप्टर हो गया, यानी कि वन पॉइंट फोर हो गया है। तो अगला जो हमारा वीडियो का टॉपिक रहेगा, यदि ठीक ठाक व्यू जाता है तो हम लोग कल इस पर जो है वीडियो लेकर के आएंगे। वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट सिक्स दोनों को मिला देंगे, क्योंकि उनमें ज़्यादा ऑब्जेक्टिव नहीं बनेगा, तो हम दोनों चैप्टर को क्या करेंगे, मिला करके लेंगे, ठीक है। तो आप लोग जो है वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट सिक्स को अच्छे तरीके से पढ़ करके आइएगा, ठीक है। और मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। तो आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।